Hello everyone, so आज हम लोग spoken English classes की एक class कर रहे हैं, इसमें हम लोग sentence formation से English बोलना सीखेंगे sentences कैसे बनते हैं, अगर हमें थोड़ा सा ये पता चल जाएगा, तो हमें English बोलना थोड़ा सा easy हो जाएगा तो ये हमारी first class है English spoken classes के लिए, तो इसमें आज मैं आपको tenses पढ़ाऊंगे sentences का एक बहुत ही first rule जो होता है हमारा simple present tense वो पढ़ाऊंगे, simple present tense जो होता है वो बहुत ही use होता है क्योंकि ये हमारी कहाँ कहाँ आप्लाय होता है, daily habits में, regular habits में ये apply होता है, तो ये हमारा है simple present tense simple present tense के लिए अगर हम देखें तो इसमें हम कौन से वाले sentences उसकर सकते हैं हमारा mother tongue हिंदी है इसलिए मैं आप लोगों को बता दू कि जो sentence हिंदी में last में जिन में ता है ते है ती है आता है ते है और ती है आता है उन sentences में हम simple present indefinite tense अपना लगाती है तो इसमें इसका बहुत ही simple rule है अगर हमें simple present indefinite का sentence बनाने तो हम कैसे बनाएंगे उसके लिए हम एक rule को apply करेंगे rule क्या है इसमें हमारा first हम लोग use करेंगे subject then हम verb की first form and then s या es then object verb की first form आप लोगों को पते है verb क्या होता है verb हिंदी में kriya होती है वो काम जो किया जा रहा है subject noun pronoun जो हमारा sentence जब start होता है उसके starting में जो हम use करते हैं वो हमारे subject होता है कि कौन kriya कर रहा है चीक है और object होता है हमारा कि किसकी हम बात कर रहे है rest of the sentence अब हम इसका अगर एक example देखें तो example क्या है हमारा I teach children मैं बच्चों को पढ़ाती हूँ इसकी हिंदी क्या हो गई? मैं बच्चों को पढ़ाती हूँ. इसमें हमारा I क्या है? I है इसमें हमारा subject. क्या काम किया जा रहा है? Teach किया जा रहा है? Teach है हमारी work. और children क्या है? किसको किया जा रहा है? बच्चों को पढ़ाया जा रहा है. तो ये हो गया हमारा object. तो I teach children क्या है simple present indefinite का simple sentence है simple sentence मैंने इसलिए बोला क्योंकि इसमें हम negative और interrogative sentences भी पढ़ेंगे जब हम interrogative और negative पढ़ेंगे तो इसका rule change हो जाएगा sentence formation change हो जाएगा तो इस तरीके से अगर हमें कोई भी simple simple sentences बनाने है तो हम simple present indefinite का rule यूज़ करके अपना एक simple sentence बना सकते हैं यह हमें speaking में भी help करेगा यह थोड़े से rules अगर हम लोग पढ़ लेंगे tenses जो होता है वो अगर आ गया तो हम speaking में बहुत ही अच्छे से बोल सकते हैं speaking में tenses का बहुत important role play होता है so yes IT children यह मैंने आपको बता दिया इसका अगर हम एक और दूसरा example देखी तो क्या होगा he goes to office at 9am he कोन होगे इसमें हमारा he हमारा subject हो गया और यहां पर कोन है he हमारा pronoun भी है pronoun और noun क्या होता है पता है आप लोग को noun होता है name place animal thing और pronoun होता है हमारा replacement of noun जहां हम name place animal thing जो हमारा noun है उसकी जंगा जब हम लोग pronoun यूज़ करते है तो यह हो गया हमारा pronoun तो noun और pronoun यह दोनों ही हमारे subject के लिए यूज़ होते है यहां पर हमने subject में अपना he लगाया तो he कोन है हमारा he हमारा pronoun है goes, go क्या है हमारा go इसमें हमारी verb है और es क्या है es कहां से आये मैंने बताया आप लोग को यह रहा हमारा sentence हमारे rule में seis हमें लगाना है verb के साथ तब हमने यहां पर es कहां लगा दिया अभी मैं आप लोग को बताऊंगे seis कहां लगता है he goes to office at 9am वो 9 बज़े office जाता है तो आप लोग देख रहे हैं हमारी daily habits भी है regular habit भी है तो जहां हमारी daily habits होती है regular habits होती है वह हम simple present tense का use करते है अब देखो मैंने आपको बताया subject क्या होता है work क्या है subject क्या होता है अब हम देखेंगे starts and hills का कहाँ use होता है तो पहले एक छोटा सा रूल तो यह देख लो कि ES जो है वो हमारे walce के साथ लगता है हमारे जितने जितने ही walce हैं जैसे A, E, I, O, U इस हमारे walce है इनमें जब हमारे पूरे वर्ड में Last में जो आता है उसके साथ हमारा ES लगता है और S जो है वो हमारा consonants के साथ लगता है ये examples के साथ देखी तो EAT EAT में T के हमारा consonant है तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा EATS S लग जाएगा और अगर हम वहीं देखें GO तो GO में O क्या हमारा वाल है तो इसमें हमारा क्या जाएगा GOS ES हम लोग लगा देंगे और चलो हम ये तो पता चल गया S A E S लगना है लेकिन आप लोगो क्या ये पता है कि S A E S किस sentences में लगना है देखे अब हमने नहीं हातों नहीं लगाया कुछ भी IT Children में ना S लगाया ना E S लगाया लेकिन मैंने ही वाले में लगाया तो जब हमारी subject हमारा noun pronoun जो है वो plural होता है तब हम कुछ भी नहीं लगाते लेकिन जब अगर वो ही हमारा noun pronoun हमारा subject जो है वो अगर singular होगा तब हम S A E S का use करेंगे आई और यू भी हमारे plural में आते हैं आप लोग को पता ही होगा exceptional case है बाकि यू वी दे ये सारे हमारे plural है तो I teach children इसलिए मैंने यहां S A E S नहीं लगाया है और यहां मैंने S A E S लगाया है क्योंकि हमारा ही जो है वो क्या है यह हमारा singular है I really hope आप लोग को इतना समझ आया होगा यह simple present tense में एक ही rule था लेकिनी से मैंने बहुत सी छोड़ी छोड़ी चीज़े जो है वो आप लोग को बताई है next अब हम देखेंगे अपना इसी से को अगर हम negative sentence में change करना चाहें तो कैसे बनेगा negative sentence में हुमारा rule change हो जाएगा subject प्लस not प्लस वाप की first form प्लस object अब देखो अगर हम सीधा यह sentence बना देए पहली चीज़ों को अगर हम लोग संज़ेंगे कि कैसे बनी है तो हमें और भी helpful रहेगा हमें हर चीज़ को learn नहीं करना पड़ेगा चीज़ों को समझना भी है देखो अगर मैं यह लिखूँ I not teach children तो क्या यह कुछ बन रहे है नहीं ऐसे नहीं बना है sentence अब क्योंकि हमें यहाँ पे not का use करना है कि मैं बच्चों को नहीं पढ़ाती हूँ हमारा simple में क्या था I teach children मैं बच्चों को पढ़ाती हूँ और अगर यह है कि हम मैं बच्चों क लगाएंगे उसके बाद अपना sentence जो है वो फॉर्मेट करेंगे अब हमारा यह sentence क्या बनेगा I do not teach children मैं बच्चों को नहीं पढ़ाती हूँ मैं बच्चों को नहीं पढ़ाती हूँ I do not teach children तो यहाँ पर हम do not को इसका short form भी लिख सकते हैं don't अब यह आपको बताती हूँ do का use का होता है does का use का होता है देखो जो हमारा do है do हमारा लगता है plural के साथ और does हमारा लगता है singular के साथ singular आप लोग को पता है क्या होता है उपर भी बता है मैंने अभी आप लोग को जहां हम one person की बात करें किसी भी एक चिश की बात करें और do हमारा plural के साथ लगता है plural होता है जहां हम दो या more than दो लोगों से लोगों की बात करें when we talk about do और more than two person तो वहां हम क्या यूज करते हैं और plural आएगा तो do आएगा देखो या पर इसके लिए मैंने दो एक्जामपल्स की है लिखें आप लोग ले I do not teach children I हमारा subject है pronoun है और इसके साथ क्योंकि ये plural भी है तो हमने don't लगाया है do लगाएंगा अभी मैंने बताया आपको plural के साथ do लगेगा not का short form लगाया don't लगाया do not की जगा teach children I don't teach children मैं बच्चों को नहीं पढ़ाती हूँ और यहां पर वहीं मैंने आप लोग ले को और एक्जामपल लिखा है जो हमारा singular है singular के साथ यह हमारा pronoun है और singular है pronoun है तो हम क्या यूज करेंगे does यूज करेंगे she doesn't eat this यह वो नहीं खाती है वो यह नहीं खाती है किसी चिशकली हम बोरें कि वह यह यह नहीं खाती है eat हमारी verb है यह teach हमारी verb है children हमारा object है और this हमारा object है तो आप लोग को थोड़ा-थोड़ा समझ आया कि किस तरीके से हमने simple present indefinite के rules से छोटे-छोटे sentences बनाया है इसे हम थोड़ा भी आगे sentence patterns में भी देखेंगे जिससे sentence pattern की practice करेंगे जिससे तीजे आप लोग को और भी clear हो जाएंगे लेकिन इसके साथ साथ में आप लोग को एक छोटा सा application में बता देती हूं जहां पर simple present tense use होना ही होता है होता है जैसे regular habits और repeated action में हमारा simple present tense use होता है like every Sunday we visit our grandparents हर संडे हम लोग अपने grand parents के visit करते हैं तो यह का हम हर संडे करते हैं तो हमारा regular habit है repeated action है बार-बार करत हैं तो इसलिए इधर हम क्यों सा संटेंस यूज करेंगे simple present tense she does cleaning twice a week वो एक हफ़ते में दो बार cleaning करती है twice a week ठीक है मतलब यह regular habit है मतलब वो हमेशा करती है हर हफ़ते दो बार वो सफाई करती है repeated action है dust cleaning क्या हो गया देखो यहां पर she था she के साथ हमने dust लगाया do हमारी help verb है और yes हमने इस के साथ लगाया है हमारी rule के according cleaning अब देखो यहां पर cleaning है यहां पर cleaning का अलग concept है वो मैं अभी आप लोग को नहीं से समझाऊंगी बस एक बार बता देते हूं cleaning का है यह जेरेंड है cleaning अगर आप लोगों नहीं सुनाओ तब आप लोगो समझ आ जाएगा नहीं तो कोई नहीं हम दुबारा इसको बार में कर होगा वहां हम SCIES का यूज नहीं करेंगे लेकिन जहां singular है महां SCIES का यूज करेंगे और मैंने यह पता है और S और ES कहां लगता है next general facts and universal truth के साथ भी हमारा present indefinite tense लगता है sun जो है वो कहां rise होता है इस्ट में होता है देखो sun के साथ ES लगा है the stars shine at night stars कहां shine होते है वो हमारे night में चमकते हैं हमारे जो तारे है तो यह भी एक general fact है universal truth है time passes very quickly when we are busy जब हम लोग busy होते हैं तब हमारा time बहुत जल्दी pass हो जाता है तो यह सारे क्या है general facts है तो general facts और universal truths के साथ भी क्या लगेगा simple present tense next है हमारा अगर हमें किसी को instruction देनी है directions देनी है request करनी है commands करनी है invite करना है या advice देनी है तो इन सब situations में भी हमारा present indefinite tense लगता है be there at 5 p.m. आप यहां पर होना पांच बजे तो यह हमने किसी को instruct किये direct किया है ठीक है come out with us tonight आज हमारे साथ भाहर चलो हमने किसी को invite किया है please join us for dinner हमने किसी को बोला है कि dinner के लिए invite किया है clean your room और यहां हमने किसी को advice दिया है simple present indefinite तो यह था हमारा simple present indefinite के मैंने आप आपको दो रूल्स बताया है बहुत ही simple एक simple sentence का एक negative sentence का इसके साथ interrogative और interrogative प्लस negative भी होता है बट उसको हम बाद में करेंगे अभी के लिए इतना ही इस वीडियो में और साथ-साथ मैंने आपको थोड़ा applications भी बताई है simple present tense की I hope इतना clear हो अगर कुछ भी होगा तो हम आगे discuss कर लेंगे Thank you